प्रिक के बाद आमने सामने में आपका एक बार फिर स्वागत है आज हमारे साथ हैं रास्तान विश्विद्याले चात्र संग के नव निवाचित अध्यक्ष सत्वीर चौधरी सत्वीर बहुत बड़ी जिम्यदारी है युवाओं की चात्रों की किवले का छोड़ा सा चुनाओं नहीं है चुनाओं तो तमाम हतकंडों से या अपने तरीकों से राजनितिक कोशल से जीत गए होगे लेकिन जीतने के बाद जो आज बड़ी जिम्यदारी है जिम्यदारी है 25,000 छात्राओं के उन में छात्राओं की बहुत बड़ी работать क्योंकि जिस तरह से महारानी कॉलेज के भार जिस तरह से चेड़ चाड़ की लगातार गटनां होती है विश्वित्धाले परिसर में जिस तरह से छात्राओं का अंधेरे में निकलना बड़ा मुश्किल होता है करने का प्रियास करेंगे उस दिशा में पिछली बार चातर संग ने एक ठोस कदम भी उठाया जिसका प्रिणाम ये निकला कि विश्विद्दाले परिशर में कैमपस में पूरे CCTV कैमरे लगे चात्राओं की सुरक्षा के लिए CCTV कैमरों से युक तुहा पूरा पूतरी की गई और आगामी हमारा ये मुद्दा भी रहेगा कि जो महरानी कोलेज हैं उसमें विशेष करें कहीं न कहीं चात्राओं जो है खुद को ऐसरुक्सित मैसूस करती है उसके लिए महरानी कोलेज परिशर में और साहती जो आसपास का सरवंडिंग एरिया है वहां सब्सक्राइब और साथी जो महिला सुरुक्सा गाड़ या पुरुस के सुरुक्सा गाड़ है उनके लिए हमें विश्विदाले परसासन से डिमांड रखेंगे कि यह जल्द से जल्द अतिशिग्र बेवस्ता हो इनकी सद्बीर एक और बड़ी बात है कि मैंने रज़िश्विदाले बेंजेश्ण से इंगर्वाइब पूझ थी उनकी पेपर दुनिया भर के classroom में पढ़े जाते थेactor बहुत kidnapping hai के वहां पताना चाहूंगा कि आपक्ष में रि सिर्जली प्रजेंटैटिव भी हमारे साहफ कहीं ने कहीं जीत के आता है तो हम आपस में सामन जेसे बिठा के जो भी रिसर्च रिप्रजेंटेटियों की जो भी रिसर्च के इसकोलरों की जो भी समश्या है या इस विश्विद्दाले में पढ़ने वाले जो सोदारती है उनकी जो भी कहीं न कहीं समश्या ही आ रही है उन सब को अमपरात्मिक्ता देते हुए राजस्तान विश्वीदाले के विकास के बारे में और राजस्तान विश्वीदाले के चातर वर्ग के उठान के बारे में हम निरंतर परियास करेंगे शरकार तो भाचपा की है, कांगरिस की तो हैं नहीं, कौन मानेगा सत्वीर तो ओरेवाद। और कुलपती भी जेसा इन्स maturity की था, ङतना उन्स का आदमा पिने जाना नई ओर है को गया, सरकार एजिय का लोड़ केहीं, तो कुलपती भी कुछ स्एहग न quantifyा? पड़े या कितना भी बड़ा आंदोलन करना पड़े हम आमचातर को वरियता देके उसकी आउशक उसकी समस्याओं को प्राइरिटी देके हम पूरे साल बड़ उनकी हितों के लिए कारे करेंगे निशीत रूप से उनकी मांगों के लिए कारे करेंगे सबीर तुम बड़े पचास सीटों पे चुनाओं लड़ रही है फिर किस के दम पे किस नेता के दम पे तुम मन्स मिलता है तो कहीं ने कहीं मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे यह नहीं है कि हमारे किसी बड़े नेता के दबाव से किसी को पत दे दिया या किसी ने किसी ने किसी ने किसी ने किसी ने किसी ने कि सवाल उटने लगें कहने लगें के चुनाओं में चातरसंग के चुना पूरे राजस्तान में नहीं बलकि पूरे देश में बहुत बड़ी संक्या में हमारे कार्य करता मुझूद है और जिस परकार का लोकतांत्रिक सिस्टम इस एनेशुए छातर संग्तन में है पर नेता तो बहुत कमचूर है राहूल गांदी के भरोसे जो समस्य आते ही इंडिया से भाहर चली जाते हैं कहीं गुमनाम हो जाते हैं ऐसे नेता के भरोसे कौन सी लड़ाई लड़ना चाहते हैं सद्विर मैं आपको अउगत कराना चाहूंगा जिस परकार के नतीजे जिस विशे के बारे में हम बात कर रहे हैं राजस्तान विश्विद्याले में आये हैं नहीं राजसान विश्य दियाले के नितीजे तो तुमारे महनत का परणाम है राहूल गन्दी ने तो पूरे देश में महनत की थी और उनकी महनत का परणाम सबको पता है कि कितने सीटों में सिमट के रह गए या कॉंग्रिस पार्टी और आने वाले विदान सबाद चुनाओं में भी पता लग जाएगा कि राहूल गंदी की मेहनत कितनी काम आईगी इस राज्य का ही नहीं बलकि इस पूरे देश का युवा आज राहूल गंदी की सोच के साथ जुड़ा है आने वाले समय में ये सिद्धोओ जाएगा कि इस देश का युवा, इस देश का किसान, इस देश के महिलाएं और इस देश का बुज़रू कहीं न कहीं राहूल गंदी से ही बिलोग करो सद्वीर दस साल राहुल गांदी को दिये थे 2004 से 2014 उसके बाद लोगों ने हाथ जोड़ के का राहुल बाबा अब माफ करो जिस परकार के जूटे बादे करके जो राज्य में सरकार बनी जो देश में सरकार बनी उससे कहीं न कहीं युवा पूर्ण रूप से वेथित हो चुका है इस देश का युवा ये चारा है कि जिस परकार के जूटे बादे इन्होंने किये 15 लाग युवाओं को रोजगार दे कहीं न कहीं युवाओं से जुड़े जो भी वादे उनमें से एक भी पूरा नहीं कर पाए और जिन अच्छे दिनों की बात कर रहे थे उन अच्छे दिनों का क्या हुआ इस देश का युवा आज ये जवाब मांग रहा है और आपको मैं बताना चाहूंगा जिस प्रकार की क परांती चल रही है वो आने वाले दिनों में इस राजस्तान में ही नहीं बलकि इस पूरे देश में कॉंग्रेस पार्टी फिर दुबारा सत्ता में आएगी और कहीं न कहीं युवाओं के लिए इस देश का आम युवा देश का आम नागरेक 65 साल के आज़ादी के बाद के भी हिसाब मांगता है कॉंग्रेस से 55 साल उसने देश की राजनीती पे शाशन किया क्या किया कहा रसातल पे पहुचा दिया देश को प्रश्टाचार के गरत में डाल दिया ये भी पूस्ता है तो आखर में कैसे लगता है कि अच्छे दिन नहीं आए नरेंद मोदी के जूटे वादेव के चलते या राजस सरकार के नाकामी के चलते फिर जंता कॉंग्रेस की और मुड जाएगी देखे मैं ज्यादा गराही मैं नहीं जाना चाहूँगा बस मैं आपको यह करना चाहूँगा कि जिन चात्रों ने में मुझ पे विश्वास करके राजस्तान विश्विद्दाले में परतिनी दित्व करने का मोका दिया है उनकी आकानसाओं पे उनकी अपेक्षाओं पे खरे उतरते हुए एक राजस्तान विश्विदाले में विश्विदाले के एक आम चातर को मजबूत और सचक्षण करने का प्रियाश परूंगा ईह सत्वियर 4 को दिया है और राहूल गांधी को दिया है वोट ने जिस परकार का वातावरन इस पूरे देश में और उस पूरे राजे इचली बार जब चातरसंग के चुनाओ थे उस समय लोकसभा और विदान सभा महार के आए थे चातरसंग का चुनाओ जीता हमने सभी राजस्तान की लगबग यूविश्टियां सब जीती इस बार भी जब हम नगर निकाए के चुनाओ आरे उसके बाद राजस्तान में फिर शक्ती आ चुकी है और पार्टी को त्यार कर रहा है निसीत रूप से इस देश का और इस पूरे राज्य का युवद जाग चुका है और वो ये समझ चुका है कि जिस परकार का चलावा इस सरकार ने किया है जो जिस परकार की नीतियां ये बना रहे हैं उसके विरोध में बिहार में कॉंग्रेस बहुत कट हो और संगर्श कर रहे हैं बहुत ही एकडम गला कार्ड वैसे ही जेडियू और लालो और नेतिश ने उनको 50 सीटों तक सिम्टा दिया है अब 50 सीटे भी पचाने के लिए है उस पे भी अपनी इज़त पचाने के लिए तो ऐसे में क्या ए तरहुल गंदी जी है और उनकी सोच के साथ हम काम करेंगे जिस प्रकार का संदेश और जिस प्रकार का समर्तन हमें मिल रहा है मां आपको बताना चाहूंगा इस राज्य में नहीं पूरे देश में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार होगी और निसीत रूप से युवाओं के हि को अन्दर की बात हैं कैसे उपरेगी कॉंग्रेस पार्टी एनस्यूइ को तो बार लिया तो कोई ना कोई तुम्हार पास रामबान होगा कि एनस्यूइ को विश्विद्यले में क्योंकि एनस्यूइ की जितनी दुर्गती थी विश्विद्यले में राजस्तान विश्विद्यले में जिस तरह के हालात और जिस तरह की कमजोर कड़ी थी NSUI उसको पड़ा मजबूत कर दिया कैसे किया तुमने ब्लब की पूरे पदेश में पजबूत होके उबरि है और उसका और के में रांबान क्या है कैसे हो यह कही ने कही जो आम झातर है या कही ने कही बिशुवित दाले में चातरों की और जो अन्य विश्वी दले जो पूरे परदेश में चात रहे हैं उनकी समश्याओं के लिए हम उनके बीच में गए हैं और उनकी समश्याओं को लेकर हम सड़कों पे आए पूरे साल बर 365 दिन मौजूद रहकर उनकी बीच में उनके साथ कंदे से कंदा मिलाकर उनकी समश्य में उनके हित्तों के लिए हमने प्रियास किये साथ ही जिस प्रकार का यह वतावरण बन रहा है राज्य शरकार यह के विरोध मेहनत सबसे ज़्यादा काम आए 365 दिन जो लगातार लगे रहे अभी राहूल गांदी से मिले थे उनको यह रामबांड दिया क्या बहिया 365 दिन लगे रहो बीच बीच में छुट्टियां मनाने बाहर मत जाओ जो वेकेशन लेके चले जाते हो उससे सारा गुडगोबर हो जाता है बता है नहीं क्या उनको कोई सला दी क्या देखे हम बताना चाहेंगे कि राहूल जी हमारे सीनियर नेता है उनके नेतरतु में हम काम क कर रहे है तो हमें किसी परकार सीवन को सजेस्ट करने ही आवशकता नहीं है हमारी पार्टी लोगता अंत्रिक पार्टीय है यहां सब कुछ कहने का करने का अधिकार एक सकसस स्टोरी है तुमारी मेहनद करके हैनी Все is koy ko 받ak già 335 दिन लगता लगे रहे विशजड आ होती है opposite 2 त कि तीन सो पैसर दिन तुम्हारी तरह लगें तो देश में कॉंग्रेस का नक्षा बदल जाएगा देश में कॉंग्रेस वापस कड़ी हो जाएगी देखिए भारत देश बहुत बड़ा देश है इसमें काफी आबादी है तो कहीं ने कहीं राउल जी भी उनके इसाफ से प्रातना करने पड़ेगी भागवान कृष्ण अब तो कॉंग्रेस की लाज बचा लो तेकि मैं बताना चाहूंगा कि मानता हूं आज कर्शन जनमाष्ट मी है हमारे नेता यह मान के चलो आप राहूल गांदी जी हमारे लिए कर्शन बगवान का उतार बनके आए हैं और य इन्होंने भूमी अधिगरेन का जो बिल लाया उसके विरोध में पूरी कॉंग्रेस पार्टी उत्री सडकों तक उत्री सबी राज्यों में पूरे देश में पूरे प्रदेश में जो प्रदसन हुए उसका परिणाम निकला की किसानों को आने वाड़े तरह से यह है कि कॉ कॉंग्रेस बहुत जल्दी उपर जाएगी जिनिसी तरूप से हमें आसा देश्वा से यह थे राजस्तान विश्यद्याले चाथ संके अध्यक्ष सबीर इसलिए कॉंग्रेस को निराश होने की जरूत नहीं है सबीर एक्दम नए नेता हैं लेकिन कह रहे हैं कि जो राहुल परेस जह सबढ़ें से पैसे नहीं हैं राहुलेश को में आसे आसा देवासरिय क महत्तुली झान उल्दी सक भी जर पीज्वा से इसलिए को निरू थे राल कर रहे हैं